ET Now स्वदेश में मैं हूं आपके साथ पूजा त्रिपाठी और अगले आधे घंटे हम बात करेंगे आ, मार्केट में किस तरह का एक्शन देखने को मिल रहा है, ग्लोबल मार्केट से किस तरह के संकेत है और उस पर एक क्विक चेक भी लेंगे। आज हमारे साथ स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक के मनप्रीत गिल भी जुड़ेंगे अब से कुछ ही देर में। आ, लेकिन शुरुआत इस वक्त देख लेते हैं कि संकेत किस तरह के आ, मिल रहे हैं। कल fed की बैठक का आउटकम भी आया, आउटकम में क्या निकला ये भी समझेंगे। प्रियंका हमारे साथ जुड़ चुकी है पूरी डिटेल्स के साथ। प्रियंका गुड मॉर्निंग, बताइए कल fed की बैठक में क्या आ, से क्या आउटकम निकला और उसके चलते ओवरऑल ग्लोबल मार्केट से किस तरह के संकेत मिल रहे हैं इस वक्त?
गुड मॉर्निंग पूजा। देखिए, fed की बैठक के बाद जिस तरह की ऑनलाइन ही रही कमेंट्री, एक्सपेक्टेशन ये थी कि बॉन्ड बाइंग में कटौती होगी और मार्च तक ये, पहले जून था लेकिन मार्च तक ये टेपरिंग को ख़त्म कर दिया जाएगा। एग्जैक्टली ऑन those lines he jerome powell ने बोला। इंटरेस्ट रेट्स को भी उन्होंने लेकर बताया कि अभी फिलहाल कोई चेंजेस नहीं है, लेकिन बॉन्ड बाइंग लगभग आप बात करें तो 30 अरब डॉलर की कटौती अब बॉन्ड बाइंग में देखने को मिलेगी जनवरी ऑनवर्ड्स। सो सिक्सटी बिलियन डॉलर्स लगभग जनवरी में बॉन्ड बाइंग की जाएगी, यानी which is half the amount जो नवंबर में की जा रही है और दिसंबर से लगभग 30 बिलियन डॉलर कम है। तो ये ऑन लाइन था, एज एक्सपेक्टेड था। रेट हाइक की बात की जाएगी कमेंट्री में निकलकर वही आया 2022, पिछले अगले साल 2022 में तीन बार रेट हाइक्स किए जा सकते हैं और 2024 तक और दो बार कर दिए जाएंगे। सब कुछ इन लाइन था, जिसका असर हमने क्लियरली बाजारों में एक रिलीफ रैली के तौर पर देखा। दो दिन से जो नर्वस बाजार दिख रहे थे आपको यूएस मार्केट्स के, इंडियन मार्केट्स के, ग्लोबली सारे बाजारों में, वहां पर आपको एक रिलीफ रैली दिखी। बाजार ने इसे चीयर किया क्योंकि कोई भी झटका या सरप्राइज नहीं दिया fed चेयरमैन ने। सो, अगर आप इंडाइसेस की बात करें, नैस्डैक में लगभग 300 से ज़्यादा अंकों की तेजी कल के साथ बाजार बंद हुआ है। दो परसेंट का यहाँ रिकवरी देखने को मिली। डाउ में भी आपको लगभग डेढ़ परसेंट की round about one one odd percent की रिकवरी देखने को मिली, तीन सौ अस्सी अंकों की बढ़त वहां देखने को मिली। तो अच्छी खासी रिकवरी आपको रिबाउंड सेशन देखने को मिला तीनों ही इंडाइसेस पर। इसी तरह का रेप्लिका इफेक्ट आपको दिखा क्रूड ऑयल पर। क्रूड ऑयल में भी रिकवरी देखने को मिली क्योंकि लगा कि शायद किसी तरह से ओमिक्रॉन को लेकर शायद डिमांड हिट होगी, लेकिन वहां कोई कंसर्न ऐसे नहीं लिखे। अब लगभग सेवेंटी फाइव डॉलर के करीब है Brent crude and US dollar indexes somewhere around ninety six above. देखना होगा शायद इंडिया में भी हम आज हमारे बाजारों में भी एक रिलीफ रैली का माहौल बन सकता है। पूजा।
बिल्कुल, तो जिस तरह के आउटकम निकल कर आए हैं, ब्याज दरों ब्याज दरें बढ़ाने का संकेत आने वाले समय में दिया, लेकिन इस बार इस मीटिंग में कुछ भी फैसला यहाँ पर निकल कर नहीं आया और कुछ काफ़ी सारे बयान भी है, उस पर हम एक एक करके चर्चा करेंगे। आ, लेकिन jerome powell ने 2022 में ब्याज दरें तीन बार बढ़ने की संकेत दिए हैं। आइए आपको सुनवा देते हैं कि उन्होंने क्या कहा।
Maximum employment and price stability. Today, in support of these goals, the Federal Open Market Committee kept interest rates near zero and updated its assessment of the progress of the, that the economy has made toward the criteria specified in the committee's forward guidance for interest rates. In addition, in light of the strengthening labor market and elevated inflation pressures, we decided to speed up the reductions in our asset purchases. As I will explain, economic developments and changes in the outlook warrant this evolution of monetary policy, which will continue to provide appropriate support for the economy. Economic activity is on track to expand at a robust pace this year, reflecting progress on vaccinations and the reopening of the economy. Aggregate demand remains very strong, buoyed by fiscal and monetary policy support and the healthy financial positions of households and businesses. The rise in COVID cases in recent weeks, along with the emergence of the Omicron variant, pose risk to the out, risks to the outlook.
हम्म, तो ब्याज दरों में बदलाव नहीं, ज़ीरो से 0.25 परसेंट की रेंज में ही कायम है, लेकिन आने वाले समय में तीन बार ब्याज दर बढ़ाने के संकेत यहाँ पर fed चेयरमैन ने दिए हैं। आ, लेकिन इसको थोड़ा और डिटेल में समझ लेते हैं। ये जो US Fed की तरफ से फैसला आया है, इसका असर ग्लोबल Economy पर आ, और ओवरऑल मार्केट्स पर कैसा पड़ सकता है, इस पर भी हम बात कर लेते हैं। US Fed के फैसले पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक के मनप्रीत गिल जुड़ चुके हैं। मनप्रीत, गुड मॉर्निंग, बहुत बहुत शुक्रिया ET Now Swadesh को समय देने के लिए आपका। आ, सबसे पहले तो ये जानना चाहेंगे, US Fed के फैसले को आप किस तरीके से देख रहे हैं, क्या कुछ पॉजिटिव और नेगेटिव कमेंट्स आपको दिखाई दे रहे हैं इस फैसले के बाद?
हमारे व्यू में ये एक जो आपने पहले बोला था कि ये ज्यादा सरप्राइज वाला डिसीजन इस डिसीजन में बिल्कुल नहीं है, क्योंकि जो दो डिसीजन है, एक तो टेपरिंग का है और उसमें you know surprise हमारे व्यू में बिल्कुल नहीं था। रिसेंट जो इन्फ्लेशन या ग्रोथ का जो डेटा है वो काफी दोनों काफी स्ट्रॉन्ग निकले पिछले दो तीन महीने में। तो टेपरिंग को जो जो पेस बढ़ाई है वो you know किसी के लिए सरप्राइज नहीं था। पर हमारे व्यू में जो इंपॉर्टेंट डिसीजन है वो है इंटरेस्ट रेट्स का, क्योंकि जो मार्केट्स के लिए और Economy के लिए वो ज्यादा सिग्निफिकेंस का डेटा पॉइंट है। लेकिन वहां भी मार्केट के एक्सपेक्टेशंस के के, के कंपेयर करके अगेन ज्यादा सरप्राइज नहीं था। आप मीटिंग से पहले देखें इंटरेस्ट रेट मार्केट्स में मार्केट एक्सपेक्टेशंस दो से तीन इंटरेस्ट रेट हाइक्स के लिए था और fed के फोरकास्ट बिल्कुल वही आए थे। और मार्केट रिएक्शन देख, देखेंगे या तो बॉन्ड यील्ड्स ज्यादा बढ़े नहीं, यूएस डॉलर भी कैप रहा और इक्विटी मार्केट एक तरह की रिलीफ रैली जैसे आपने पहले बोला था। तो हमारे मुताबिक ये एक, एक तरह के से एक कैच अप डिसीजन था जो अब fed को के फोरकास्ट को मार्केट्स के, के, मार्केट्स के साथ कैच अप कराता है। तो वो लेंस हम देखते हैं। वो सिर्फ कह के भी अगले साल fed you know एक इनकमिंग इकोनॉमिक डेटा देख के you know ultimately जो स्पेसिफिक टाइमिंग है वो डेटा पे डिपेंड करेगा, क्योंकि टेपरिंग खत्म करने का, एंड करने का एक सॉर्ट ऑफ टाइमलाइन है, लेकिन इंटरेस्ट रेट हाइक्स उसमें हमेशा फ्लेक्सिबिलिटी होता है। और हमारे व्यू में जो इन्फ्लेशन नंबर है वो सबसे इंपॉर्टेंट है। अगर इन्फ्लेशन यही रहा तो इंटरेस्ट रेट हाइक तीन बार you know Indeed हो सकते हैं, लेकिन अगर इन्फ्लेशन you know थोड़ा कम हो जाए, अगर हम क्यू वन क्यू टू में चले गए या ट्वेंटी ट्वेंटी टू में, फिर ये भी हो सकता है कि you know interest rate का जो अभी तीन फोरकास्ट करे हैं वो वो थोड़ा स्लोअर बेस पे हो सकता है।
हम्म बिल्कुल। तो आने वाले समय में फोरकास्ट में कुछ यहाँ पर बदलाव देखने को मिल सकते हैं। तो मनप्रीत, अब आगे तो ये समझना चाहेंगे क्योंकि अभी तक तो एक नर्वसनेस बनी हुई थी fed के फैसले के पहले, अब आउटकम भी आ चुका है और दर में बदलाव नहीं हुए हैं, तो ये आने वाले समय में ग्लोबल मार्केट्स को, भारतीय बाजारों को किस तरह का चाल दे सकता है?
जो इक्विटी मार्केट्स का व्यू लो उसमें आ, हमारा ज्यादा कंसर्न नहीं है fed डिसीजन से, आ, क्योंकि आप पिछले तीस चालीस साल में देखो जो जब fed एक रेट हाइकिंग साइकिल शुरू करते हैं, इक्विटी मार्केट्स you know US में भी और ग्लोबल मार्केट्स में भी एक्चुअली इक्विटी मार्केट्स जनरली उसी टाइम पे you know strengthen करते हैं, क्योंकि अगर Fed you know interest rate hike कर रहा है, यूजुअली वो हाइक करेंगे uh, उस टाइम पे जब इकोनॉमिक ग्रोथ काफी स्ट्रांग होगा। और इक्विटी मार्केट के लिए ग्रोथ सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है, क्योंकि अगले साल आप पिछले दो साल देखिए ज्यादा इक्विटी मार्केट रिटर्न्स मल्टीपल से, से हुए हैं, अर्निंग्स भी बढ़े हैं, लेकिन जो पीई मल्टीपल्स है वो भी रिटर्न्स का काफी बिग ड्राइवर था। अगले साल हमारा एक्सपेक्टेशन है कि ज्यादा रिटर्न अर्निंग्स और इकोनॉमिक ग्रोथ, अर्निंग्स ग्रोथ से आएगा, और you know fed अगर इंटरेस्ट रेट हाइक कर रहा है उसका मतलब है कि इकोनॉमिक ग्रोथ you know काफी स्ट्रांग रहेगा। वो fed के फोरकास्ट में भी दिख रहा है, हमारे एक्सपेक्टेशंस में भी है। uh, जो इंटरेस्ट रेट हाइक्स है वो मार्केट के लिए प्रॉब्लम होता है तभी जब इंटरेस्ट रेट्स काफी हाई हो जाते हैं, जब you know policy काफी टाइट हो जाती है, लेकिन वो हमारे व्यू में 2022 में हम वहां तक पहुंचेंगे नहीं। वो शायद एक कॉन्वर्सेशन होगी जो हम 2023 या 24 में लेनी पड़ेगी, लेकिन अगले एक साल के लिए you know हमारा ज्यादा कंसर्न नहीं है।
ओके, ठीक है मनप्रीत, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और डिटेल्स में US Fed के फैसले पर बात करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो चलिए एक व्यू भी हमने ले लिया कि ग्लोबल मार्केट में और इक्विटी मार्केट में इस फैसले का किस तरह का असर देखने को मिल सकता है, पॉजिटिव और नेगेटिव पर भी बात की।
Thank you.
लेकिन अब भारतीय बाजारों के लिए आज क्या करना चाहिए, पहली रणनीति क्या होनी चाहिए, ये भी हम आगे समझेंगे। लेकिन एक बार नजर डाल लेते हैं एफआईएस और डीआईएस के आंकड़ों पर भी। कैश मार्केट में लगातार बिकवाली हो रही है, लगातार इक्कीसवें दिन हम देख रहे हैं कि बिकवाली आई है, 3407 करोड़ की बिकवाली देखी गई। डीआईएस ने कैश मार्केट में पंद्रह करोड़ की खरीदारी की है। इंडेक्स फ्यूचर में और इंडेक्स ऑप्शन में, इंडेक्स फ्यूचर में 416 करोड़ की बिकवाली देखी गई, लेकिन इंडेक्स ऑप्शन में देखिए एफ की तरफ से एक बड़ी खरीदारी देखी गई है और आंकड़ा 7,500 करोड़ से भी ऊपर का है। तो इन तमाम आंकड़ों को और US Fed के फैसले को देखते हुए आज के लिए रणनीति क्या होनी चाहिए, इस पर भी हम आगे बात कर लेते हैं। और हमारे साथ ब्रिजेश सिंह इस वक्त जुड़ चुके हैं मार्केट पे अपनी राय देने के लिए। ब्रिजेश, गुड मॉर्निंग, बहुत बहुत शुक्रिया समय देने के लिए। अब फैसला भी आ चुका है US Fed का और जो संकेत मिल रहे हैं इस वक्त ग्लोबल मार्केट से वो भी ठीक ठाक ही है, पॉजिटिव ही है। तो आज इसको देखते हुए भारतीय बाजार कैसे रिएक्ट कर सकते हैं, क्या कुछ रैली यहाँ पर कुछ उम्मीद कर सकते हैं हम अच्छी रिकवरी देखने की? बैंक nifty और nifty दोनों में ही स्ट्रैटेजी अपनी बताइए।
तो गुड मॉर्निंग पूजा जी। देखिए, नो डाउट जो ग्लोबल संकेत थे और जिसमें कि यूएस में जो fed की मीटिंग थी उसको मद्देनजर रखते हुए ऑलरेडी मार्केट ने उस फैक्टर को डिस्काउंट कर दिया। और सबसे बड़ा पॉजिटिव पॉइंट है कि we are still trading above 17,000 mark. Generally आप देखेंगे कि 16,700 का जो एक बेस फॉर्मेशन हुआ था उसको ड्रिफ्ट करके अब 17,000 आया था, फिर 17,200 और फिर साइकोलॉजिकल नो डाउट 17,400 भी था, but we were not able to sustain on 17,400। तो हम ये मान सकते हैं कि 17,000 और 17,200 का अच्छा एक बेस फॉर्मेशन हुआ है। और अगर ये न्यूज जैसे पॉजिटिव है और उसको मद्देनजर रखते हुए अगर हम संकेत लेके चलें तो मेरा ऐसा मानना है कि मार्केट में गैप अप ओपनिंग होगी और फॉलो अप बाइंग भी आपको देखने को मिलेगी। तो nifty का मेरा ऊपर का जो दायरा रहेगा 17,400 पहला रहेगा, उसके बाद में 17,500 का रहेगा। गैप अप ओपनिंग होगी तो मैं बाइंग करने की सलाह नहीं दूंगा, ट्रेंड पॉजिटिव है ये कहूंगा। बैंक nifty को अगर हम देख के चलें तो बैंक nifty में इमीडिएट रेजिस्टेंस जो मुझे दिख रहा है वो सैंतीस हजार के आसपास का है, उसके ऊपर अगर सस्टेन हुआ तो सैंतीस हजार दो सौ के आसपास बनता है। और जो उसको टफ रेजिस्टेंस है वो सैंतीस हजार चार सौ का, एक बार उसको क्रॉस कर गया तो फिर आगे की तरफ ड्रिफ्ट होता हुआ दिखेगा। तो दोनों में ही ट्रेंड पॉजिटिव है, बाइंग नहीं रहेगी। इंडिविजुअल स्टॉक्स अप्रोच डेफिनेटली रखें, ये मेरी सलाह रहेगी इंडेक्स के लिए।
ओके, ठीक है, तो ये राय इंडेक्स पे आपको दे दी गई है। ब्रिजेश, स्टॉक स्पेसिफिक स्ट्रैटेजी फिर आज के लिए क्या लेके चले?
देखिए, स्टॉक स्पेसिफिक में मैं पहला जो स्टॉक्स लेके आया हूँ वो पावर स्टॉक्स में से है, टोरेंट पावर। कल के सत्र में हमने देखा कि मार्केट नीचे जा रहा था, पर ये स्टॉक एक अपना एक 52 वीक हाई बना रहा था। और अगर हम ट्रेंड की भी बात करें अगर इसमें तो higher top higher bottom formation में ट्रेड हो रहा है, तो ये इंडिकेशन है कि ये आने वाले सत्र में आपको और ऊपर के संकेत भाव दिखाने की संभावना रखता है। तो 598 के आसपास में बंद हुआ है, मौजूदा स्तर पर बाइंग करने की सलाह रहेगी। 590 का आप स्टॉप लॉस लेके चलें, 615 का टारगेट रहेगा, दो से दिन तीन दिन के लिहाज से ये बाइंग कॉल है। दूसरा, हमने कल के सत्र में एक केमिकल स्टॉक्स में भी बाइंग देखी थी, केमिकल एंड फर्टिलाइजर स्टॉक्स में बाइंग थी, उसमें एक पीआई इंडस्ट्री चार्ट पे अच्छा लग रहा है। और कल के सत्र में हमने देखा कि एक बुलिश एंगल्फिंग कैंडलस्टिक्स फॉर्मेशन देखने को मिला है, तीन हजार अठहत्तर के आसपास में वो बंद हुआ है। तो मौजूदा स्तर पर बाइंग करने की सलाह रहेगी, तीन हजार दस का स्टॉप लॉस लेकर चलेंगे, तीन हजार दो सौ पचास का टारगेट रहेगा। ये भी दो से तीन दिन के लिहाज से बाइंग देखने को मिल सकती है। और एक सेक्टर के बारे में जरूर कहना चाहूंगा मैं कि थोड़ा सा टेक्सटाइल स्टॉक्स में आप जरूर ध्यान रखिए, जिस हिसाब से बाइंग देखने को मिल रही है टेक्सटाइल स्टॉक्स में, चाहे वो, वो स्पिनिंग हो उसमें, चाहे वो रियल्टी में हो, थोड़ी सी टेक्सटाइल स्टॉक पॉजिटिव लग रहा है, तो ओवरऑल टेक्सटाइल स्टॉक्स में मैं बुलिश होने की सलाह दूंगा।
हम्म, ठीक है, तो टेक्सटाइल सेक्टर पर नजर रखिए और स्टॉक स्पेसिफिक रणनीति भी आपको सुझा दी गई है। अब ब्रिजेश, बहुत बहुत शुक्रिया आपका समय देने के लिए और ये रणनीति भी सुझाने के लिए। तो टोरेंट पावर और पीआई इंडस्ट्रीज तो आज फोकस में रहेगा ही। पोजिशनल कॉल दी है, दो से तीन दिनों के लिए आप लेवल्स पर ध्यान रखिएगा। इसके अलावा सेंट्रम ब्रोकिंग ने भी अपनी तरफ से दो कॉल्स खरीदारी की ही दी है। सोनाटा सॉफ्टवेयर है पहला, खरीदारी की राय है, 890 तक के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं स्टॉक में, स्टॉप लॉस होगा 835 का। और दूसरा जो कॉल आ रहा है इनका बर्जर पेंट्स पे, यहाँ पर भी खरीदारी करने की राय दी जा रही है 795 के टारगेट्स के लिए और स्टॉप लॉस होगा 741 का। तो जितने भी कॉल्स हैं आज सभी में खरीदारी करने की राय ही दी जा रही है। तो ये तो बात हुई मार्केट की और ट्रेडिंग की रणनीति भी हमने आपको बताई, लेकिन खबरों के लिहाज से आज एक्शन कहां पर दिख सकता है ये भी समझ लेते हैं। शरद दुबे मेरे साथ जुड़ चुके हैं पूरी डिटेल्स के साथ। शरद, गुड मॉर्निंग। पहले तो बताइए कि आईपीओ मार्केट में, आईपीओ मार्केट्स को लेकर किस तरह के अपडेट इस वक्त निकल कर आ रहे हैं?
जी बिल्कुल, आईपीओ में जो है न्यूज़ हैवी है, डेटा पैटर्न्स जो है आज क्लोज होगा उनका सब्सक्रिप्शन और लगभग 7.7 टाइम्स उनका सब्सक्रिप्शन देखा गया है। मेडीप्लस की आईपीओ सब्सक्रिप्शन जो है बंद हो चुकी है और ऑलमोस्ट 52.3 टाइम्स जो है बढ़ा गया है। सुप्रिया लाइफ साइंसेज भी आज फोकस में रहेगा क्योंकि आज है उनका आईपीओ जो है इशू खुल रहा है, तो प्राइस बैंड है दो सौ पैंसठ से लेके दो सौ पचहत्तर, दो सौ, two hundred and seventy four rupees के लिए और लगभग 700 करोड़ जो है जुटाया जाएगा। और एक चीज़ और इम्पॉर्टेंट चीज़ है क्योंकि अब जो है एंकर लॉक इन पीरियड ख़त्म हो रही है तो सफ़ायर फूड्स रहेगा आज फोकस में, क्योंकि हम कल देखे थे पेटीएम का एंकर लॉक इन पीरियड खत्म हुआ था तो एक नेगेटिव इंपैक्ट स्टॉक में देखा था। हालांकि यहाँ पे देखा जाए तो इशू प्राइस ग्यारह सौ अस्सी रुपये का था और जो करंट मार्केट प्राइस अभी है वो बारह सौ आठ रुपये का है। तो आपके जो प्राइमरी मार्केट्स में बहुत एक्शंस रहेंगे और दिन के पहले जो आ, घंटे के ट्रेड में होंगे वो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। उसके बाद सेकेंडरी मार्केट के बारे में बात करते हैं और फोकस रहेगा हमारा सन फार्मा पे। तो कंपनी को यूएसएफडीए अप्रूवल मिल गई है उनके एम्फोटेरिसिन जो इंजेक्शंस होती है उसके लिए ये एक बहुत इंपॉर्टेंट ड्रग है और लगभग आपके जो फंगल इन्फेक्शन है उसको ट्रीट करता है और इसकी मार्केट साइज बहुत बड़ी है, लगभग 136 मिलियन डॉलर्स की, तो एक पॉजिटिव रिएक्शन स्टॉक में देखने मिल सकता है। इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस भी रहेगा फोकस में, एक बड़ी डील एक्सपेक्टेड है जहां पे जो फाउंडर है समीर गहलोत वो ऑलमोस्ट 11.9% स्टेक अपनी ऑफलोड करेंगे। ये डील की जो साइज़ है वो ऑलमोस्ट 262 रुपीज़ से लेके 268 रुपीज़ तक रहेगी और ये डील का ओवरऑल 1400 करोड़ का जो है वैल्यूएशन जो है देखा गया है। अगर ओवरऑल पिक्चर अगर बताएं तो एक पॉजिटिव इम्पैक्ट स्टॉक के लिए देखने मिल सकता है, क्योंकि जो कम, जो इनका स्टेक है समीर गहलोत जी का वो जो है 21 परसेंट से ऑलमोस्ट गिर के 10 परसेंट के नीचे आ जाएगा इस बल्क डील के बाद। तो एक टाइप और, और सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि उनके प्रमोटर की डीक्लासिफिकेशन हो जाएगी कैटेगरी में। ग्लेनमार्क फार्मा भी रहेगा फोकस में। अभी ग्लोबल कंपनीज के साथ डिस्कशन चल रही है उनके सेकेंड ड्रग एसेट के लिए जो स्किन केयर में यूज़ होती है, तो एक और पॉजिटिव न्यूज़ फार्मा साइड से आ रही है। उसके अलावा आपके जो ए सी क्यू आई जो आपके जो मैनेजमेंट कमीशन है जो एयर पोल्यूशन केस में, वो कह रहे हैं कि जो डेयरी कंपनीज हैं, ड्रग्स कंपनीज हैं, मैन्युफैक्चरिंग की, पेपर पल्प प्रोसेसिंग है, वो अब खुलने लगेंगी और जो है ये आपके जो इम्प्रूवमेंट देखने मिल रही है दिल्ली के एरिया में, वो जो है उसके कारण जो एक पॉजिटिव मोमेंटम इंडस्ट्रीज़ के लिए मिल सकती है। इप्का लैब्स ही रहेगा फोकस में। यूएस ने जो है स्लैब कर दी है, सैंक्शंस डाल दी हैं चीन के पेन किलर सेगमेंट में और स्पेशली एनाबॉलिक स्टेरॉइड्स को लेके, तो इप्का लैब्स स्पेशली उनका एक जेवी है अविक लैब्स के साथ, तो वो फोकस में रहेगा आज दिन के ट्रेड में। विप्रो ने भी अक्वायर की है लीन शिफ्ट सोल्यूशंस लगभग 21 मिलियन डॉलर के लिए, ये क्लाउड ट्रांसफॉर्मेशन सर्विसेज के लिए है। स्टर्लिंग विंसल सोलर भी रहेगा फोकस में। सीसीआई ने अप्रूव कर दी है रिलायंस की एक्विजिशन जो उनके रिन्यूएबल एनर्जी में आएगी। और पावर ग्रिड ने भी एक इंटरिम डिविडेंड का घोषणा किया है लगभग सात रुपये प्रति शेयर और अलग से एक स्पेशल डिविडेंड आएगा तीन रुपये प्रति शेयर, तो टोटल डिविडेंड पे आउट दस रुपये प्रति शेयर रहेगा। और आखिर में वोडाफोन आइडिया रहेगा फोकस में और यहाँ पे मैनेजमेंट कह रही है कि चार गुना कैपेक्स बढ़ जाएगा लगभग पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए के लिए और इक्विटी फाइनेंसिंग भी आएगी मार्च 2022 तक। और ये इक्विटी फाइनेंसिंग प्रमोटर्स ही होगी, एक होगी आपके आदित्य बिरला ग्रुप और दूसरा होगा वोडाफोन पीएलसी यूके का। तो ओवरऑल बहुत पॉजिटिव न्यूज़ आ रहे हैं और स्पेशली फार्मा सेक्टर में जो है बहुत अच्छे न्यूज़ फ्लोज देखने मिल रहे हैं आज।
बिल्कुल, आज फार्मा सेक्टर काफ़ी ज़्यादा फोकस में है। यहाँ पर नज़र रखिए, वोडा आइडिया में भी आज बड़ा एक्शन देखने को मिल सकता है जिस तरह के बयान आ रहे हैं। और इसके अलावा प्राइमरी मार्केट में भी ढेर सारा एक्शन है और खासकर कि आप देखिए जैसा कि अभी शरद बताए थे थोड़ी देर पहले, सफायर फूड्स इंडिया पर ज़रूर नज़र रखिएगा। आज खुल आज जैसे एंकर लॉकिंग पीरियड खुलेगा और हम देख रहे हैं कि अमूमन जितने भी इस तरह के कंपनियां आ रही हैं, पेटीएम में भी हमने इसका रिएक्शन देखा, सफायर फूड्स में भी इस तरह का रिएक्शन देखने को मिल सकता है गिरावट का। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया शरद ये सारी डिटेल्स देने के लिए। अब आगे बढ़ते हैं, ब्रोकरेज हाउस के रडार पर कौन-कौन से स्टॉक्स हैं एक बार ये भी देख लेते हैं और पूरी डिटेल्स के साथ अब ख्याति मौजूद हैं। ख्याति, गुड मॉर्निंग, बताइए ब्रोकरेज हाउस की नज़र आज कहाँ पर है?
सबसे पहले तो यूपीएल की बात करते हैं। एंटीक ने यूपीएल पे खरीदारी की राय बरकरार रखी है, लक्ष्य रखा है नौ सौ साठ रुपये का। एग्रीकल्चर की मांग सभी देशों में बहुत ही अच्छी है और इवन अगर अपन यूएस, यूरोप और ब्राज़ील को देखें तो काफ़ी स्थिर सीजन रहा है, इवन दो इंडिया में थोड़ा अनस्टेबल सीजन रहा है। एबिटा मार्जिन एफ I twenty two, F I twenty two के दूसरे हाफ में बढ़ सकता है क्योंकि प्राइसेस इस साल बहुत बढ़ी हैं। इसके अलावा क्रेडिट सुइस ने आईटीसी पे आउट परफॉर्म की राय बरकरार रखी है, लक्ष्य रखा है दो सौ अस्सी रुपये का। वैल्यू अनलॉक करने के लिए रिस्ट्रक्चरिंग के लिए कंपनी ओपन है। इवन इसके दो एक्विजिशन सेवलॉन और निमाइल काफ़ी बड़े सक्सेस रहे हैं। आखिरी में देखते हैं सिटी ने सन फार्मा पे खरीदारी की राय बरकरार रखी है, लक्ष्य रखा है एक हज़ार रुपये का। रिस्क रिवॉर्ड कंपनी का बहुत ही अच्छा है और इवन कंपनी सिटी की टॉप फार्मा पिक है। इसकी स्पेशलिटी सेल्स में तेज़ी दिख रही है और इवन यूएस इवन दो थोड़ा कम कंट्रीब्यूट कर रहा है सेल्स में, लेकिन इसकी लंबी अवधि की ग्रोथ काफ़ी अच्छी रहेगी।
हम्म बिल्कुल, तो सनफार्मा पर जरूर नजर रखिए, इससे जुड़ी खबर भी है और ब्रोकरेज हाउस की रिपोर्ट्स भी यहाँ पर जो निकल कर आ रही हैं वो भी पॉजिटिव है, हजार रुपए तक का लक्ष्य देख रहे हैं सन फार्मा पर, तो यहाँ पर आज जरूर नजर रखिए। ख्याति, बहुत बहुत शुक्रिया ये सारी डिटेल्स देने के लिए। अब आगे बढ़ते हैं और इक्विटी मार्केट का एक्शन तो हमने समझ लिया, एक बार देख लेते हैं कि कमोडिटी मार्केट में आज क्या हो सकता है। और हमें कोटक सिक्योरिटीज के रविंद्र राव की कुछ स्ट्रैटेजीज मिली है, एक करके वो आपके सामने रख देते हैं। आ, सबसे पहले जो रणनीति इन्होंने सुझाई है वो है गोल्ड पर, सोने पर इन्होंने खरीदारी करने की राय दी है। सैंतालीस हज़ार नौ सौ पचास के स्तर पर आप सोना खरीदिए। टारगेट जो ये देख रहे हैं अड़तालीस हज़ार चार सौ का देख रहे हैं, स्टॉप लॉस होगा सैंतालीस हज़ार सात सौ का। तो ये सोने में खरीदारी करने की राय। कच्चे तेल में भी खरीदारी की ही राय दे रहे हैं, तिरपन सौ साठ के लेवल्स पर खरीदारी करके चलिए। यहाँ पर 5480 के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं, स्टॉप लॉस होगा बावन सौ अस्सी का। तो कच्चे तेल में भी खरीदारी करने की राय। और आखिर में मेटल स्पेस से कॉपर इनको काफ़ी अच्छा लग रहा है, यहाँ पर ये तेज़ी की उम्मीद कर रहे हैं। 728 के लेवल्स पर कॉपर खरीदिए, टारगेट जो देख, देख रहे हैं वो है 736 का और स्टॉप लॉस होगा 726 का। तो आ, सोने में, कच्चे तेल में और कॉपर में, तीनों में ही खरीदारी करने की रणनीति आज रविंद्र राव की तरफ से। तो ये तो था कमोडिटी मार्केट में भी एक्शन हमने आपको बताया। तो फिलहाल इस बुलेटिन में मेरे साथ इतना ही, लेकिन आप बने रहिए हमारे साथ, खबरों का सिलसिला आगे भी जारी रहेगा। नमस्कार।